नमस्कार मनी मैनेजर ना स्पेशल एपिसोड मा तमारू स्वागत छे अने आप जानों चोके आज सब्ता अपड़े निरान्तर नव वर्ष नी उजवनी करी रया छे nine वर्ष CNBC बजार ना नव वर्ष मनी मैनेजर ना अन्य जो आजूए तर नव वर्ष सरकार ना पन्त भया छे तो आव वर्ष तर्मयान घणा बदा चेंजेस आव़े चे जयनी तमारा पूर्सनल फाइनास पर असर आवी होए आवा तमार में चेंजेस होय के नवा रोकाणितख होय के अमें तमने सतद जनावता होता हो चे निरंधतर तमारा सुधी तमाम जानकारी अमें पऀागी चे अबोज एक खास प्रयास आजे पर अमें करीशू पॉच्चारी छे आवोज एक खास प्रयास आजे पर में करी शू आजे CNBC बजार नीाने मुनी मैनेजर नी 9th बोर्दे पर आपने जानी शू 9 बेस्ट इन्वेस्टमेंट केटिगरीजS ने आखास चर्चामा आपरे साथे जुड़ाया चे क्रदिंस वेल्थ अडवाजर्स ना फाउंडर और अनी CEO कितन शा कितन खानु स्वागा चे आज ना स्पेशल सेलिब्रेशन मां तम्हें भी सत्य तमारी साथे रहा चो ने दर्शको ने घंवदा गाइड करया चे मने पन घंवदा शिक्वा अड़े चे आजे आज आज अप्रेशल अकेशन पर आज अचे आज ये तृ तो आपी जो है अप्रा दर्शक करूं जोए कर इतना आपने आपने पोर्टफोलियों ने बिल्डप करता हो यह त्यारे कही खास व्यात नो ध्यान राख जोए तो तो तमने ने बद्दा दर्शकोंने कॉंग्राचुलेशन्स मनें लागे चे जारे पन आपने पोर्टफोलियों बना विये राइट गणा बदाएवा रीटेल इन्वेस्टर्स चे जने कदाच इन्वेस्टिंग इतलू डेप्थ मान इतली सारी रिते ना आवड़तू होई राइट के गणा बदाएवा इन्वेस डिसकस करवू जोई है अवे ऐसेड अलोकेशन केम इंपोर्टेंट चे तम्हें गणिवधी रीसर्च थाई चे ने गणिवधी स्टडीश थाई चे तम्हें अगर जो अगर जो असेड अलोकेशन यह केवाई चे के लॉंग टर्म रिटेंज नू सित्तेर थी हैसी ठका री बहु हाई चे वर्सीज रेंडमली कैटेगरी यहने फंड सिलेक करवा अवे असेड अलोकेशन मा बे टाइप थी तम्हें असेड अलोकेशन करी सको चो एक चे ट्रेडिशनल मेथड जिवा गणा बदा इंटरनेट पर तमने इवा रिस्क प्रोफाइलर्स ने क्वेसिनेर् तो तमने खवपड़ी यह से के तम्हें अग्रेसिव इंवेस्टर चो मौडरेट चो के अंजर्वेटिव इंवेस्टर चो पना ट्रेडिशनल वे ओव असेड आलोकेशन मा मारा इसा भी बे प्रोब्लम चो चो सौती पिला कि तम्हें जे ग्वेसिनेर्स भरो चो राइट तम्हें जरूरी नती के तम्हें सबकॉंशेसली जे लखो चो यह तम्हें एक्चुल मार्केट मां करवाना चो इतले मने लागे चे की साइन्स थोड़ू के तम्हें अग्रेसिव चो के मौडरेट चो के कॉंजर्वेटिव इंवेस्टर चो यह 10 क्वेस्टिन बरी ने मारा तम्हें अलग टाइम पर अलग अलग रीते फंक्शन करें चे हैं थाट प्रोसेस भी गहना में बहु अलग चे एलग आजे तम्हें प्रोबबली अग्रेसिव इंवेस्टर चो यह रिस्क प्रोफाइलर ना हिसाब है राइट पंड मानी लो तम्हें आजे पईसाना इकाने तम्हें फिगर आउट करी लो के तम्हें अग्रेसिव चो मौडरेट चो के अंजर्वेटिव चो मारा हिसावे तम्हे थोड़ू थोड़ू टैक्टिकल अशेड अलोकेशन स्ट्राडिजी यूस करवी जोई है जी तम्हारा गोल उपर बेस्ट चे हवी हुँआ को इनी पह हाली बेज वरस चे इन्वेस करवा माते हुँआ अग्रेसिव तो चू पन कांके मारी पास हाली बेज वरस चे इनो मतलब सु मारे एक्विटी मा नाकवा के नहीं नाकवा एक बहु कन्फ्यूजिंग स्टेट अफ माइन चेह तो इतले मारे लागेज है कि तम्हें तम्हें तम्हें पासा प्रयागें पर थोड़ो फोकस करो तो तमने रृतर यहीं थैनलबुर अट वरत मारे पासी हaluकर ऑं हेलप कर से तो तक्तिकल आचेहAL केशन सूझल तम्हें Parlament बोल अन्ने गबहा ना कारो अन्न स्टेशब़ी पर घणर ओकेशिण फोटे अटले मानिनलो पार पांच वरस पची ऐड पची थे जा 10 तका पईसा एक्विटी मां राकी सको ते 40 डेट मां राको चाओ अनने तमाहरू 10 वरस नो ओराइजन तो तमे ऐसी तका एकॵिटी मां राको ने 20 तका देट मां राको तो बहूं जागे जिके कि आजे अगर तमें ट्रेडिश्नल अनने तक्तिकल ऐसेड आलोकेशन नो कॉंबिनेशन कर सो, तो यह ऐसेड आलोकेशन नो आउटपूट तमने ऐज इन्वेस्टर बहु सारू मल से वर्सेज रैंडमली कोई पंट फंट लई ली दूने कोई पंट कैटिगरी मा तमें पाइसा नाखी दिदू So, of course theoretically, आपटने असेया कटा हूए अपटने अपटना आप्टना थिंकिंग अलाग होए और काहский है और मे inland फ्यूल, कर साना करे ओगूब अग।á यह थोड़ा सेंग थानारियो आप mo है बलद में ऐना कर Gleiche- I think our tactical asset allocation ईक एक 사ा रॉल प्ले करी आपट ृँजग झा OA उए, एक एक एक्जाम्पल आप वो होई, एसेट एलोकेशन स्ट्राटेजी नो, कही रितना तम्हें आप शुब? तो बे एक्जाम्पल लिए मैं, साथी पहला तो लिए कि मानि लो कोई एक अग्रेसिव इंवेस्टर चे, राइट? तो जेवीदे में किदू कि आपड़े फिगर आउट करिये कि इने गोल्स सू चे, तो मानि लो आग्रेसिव इंवेस्टर चे, इना त्रण गोल्स चे, तो एक गोल चे इने इमर्जंसी प्लानिंग करवी चे, एक गोल चे इनू चाइल्ड एजुकेशन चे, जेहां ती मानि लो पांच वरस पची चे अनने एक गोल चे के इने रिटार्यमेंट प्लानिंग करूँ जेहां ती 10 वरस दूर चे, अवे साउथी पेली वस्तु आत्रण एवा अलग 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 ताइम फरेम मा चे, कि इन एक ब्लाऍट वर्फट्काव पांट कुम्स घुने को लेघू ऑग обदिया है, तो एक अशें गोला अलग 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 अशेंश्ट कर वकरव है। मानिलो तो महारे अगर इमर्ज़न्सी प्लानिंग करो जो, तो इमर्जन्सी प्लानिंग मां तमारे पुरा 100-100 टका इल मानिलो मारो जनो महीना नो खर्चच Charichi 15,000 रूपया सेविंग्स फंड मां 20 टका पाइसा बाफ मां अने साइंट टका पाइसा एकुटी फंड मां अलोकेट करी नाइका आ गोल मांटे अनने त्रीजू जे गोल छे मारू 10 वरस दूर छे रिटायमेंट नू राइट तो इह गोल मांटे हुं एकुटी बेट्स लही सकू छो त्रीज टका लार्ज कैप मां त्रीज मीड कैप मांने त्रीज स्मॉल कैप मां तो हुआ त्रनेव गोल नू ऐसे अलोकेशन एक बीजाती एकदम अलग छे तो अहले हुं तमने हाँ समझावनी कोशिच करूच के ट्रेडिशनल मॉडल मां हुं अगर अग्रेसिव होथ तो म अगरे मारा बदधा गोल्स मांते हुं एंकेट के ऐसी टका पैसा में एकटी मां नाखी दिदा पन तमारे गोल-wise यह ऐसे डालोकेशन नू भाइफरकेशन करूच करूच अमारा इसा Absolutely अने that would work I think much better Suppose आपड़े of course our strategy जनावी दिदी कई रितना करूच अवे एक थोड़ा funds नापड़े जो examples आपड़े तो I think that would be much clearer के कई रितना आपड़े traditional plus you know tactical asset allocation combination आपड़े वापड़ी शकेशे तो कई रितना एतना आप में समझाओ शो कया funds मा निवेश करूच अग्रेसिव इन्वेस्टर छे तो आपड़े कीदू पिल्ला मानिलो अगर इनू रिक्वाइमेंट छे इमर्जन्सी प्लानिंग तो आपड़े कीदू 100-100 टका पाईसा एना लिक्वीड फंड जे वी काटेग्री मा जवा जोई है तो तमारे थे 3 लाक रुपया नो जे में अगरे इमर्जन्सी प्लाणिंग माँ तो आपड़े तमारे चाइल्ड एजुकेशन हाथ हूं अपड़े किदेलो 20 परसंट आपडे खिदू के तमें एना पईसा कंड के 10 वरास चे एकुटी मा राखी सको जो तो 33% तमें ICA चे वैल्यू डिस्कावरी मा 33% कोटक इमर्जिंग एकुटी मा अने 33% निपॉन स्माल कैप मा हवे तमें आगर फ़ंड्स मा जेवीरिते में वेट साते किदू चे तमें आलोकेट कर सो तो एमा एक तो AMC लेवल पर डाइवर्सिफिकेशन आवी जाई चे फ़ंड्स लेवल पर डाइवर्सिफिकेशन आवी जाई चे लार्ज कैप, मिट कैप, स्माल कैप और एक्विटी और डेट लेवल पर पन एक बाइफर्केशन थाई जाए छे तो मारा इसाब पर्फेक्ट स्ट्राडेजी छे तमारू एसेड अलोकेशन और गोल बेस्ट प्लानिंग नो एक मिक्स करिने त्रनेव गोल अलग अलोकेशन इनना कितलो टाइम जो यह चे एना इस कर्वों है तो वेरी गुड तो जो आज सेम त्रन एक्जैमपल आ पूछो अने बद्दानो इंडिविज्वल अलग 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 असे जारे तम्हें इमर्जन्सी प्लानिंग नी वात करो तो इमर्जन्सी प्लानिंग टिपिकली सू चे काले तमारो जॉब लॉस थाई गलानिर नीट है एएवलियूड सेटना था जाई है तो तो तीपिकली तिएओरोटी के थाईगिली चाहती भार महीना ना पासे भाज पासे होँ है हम एप है थाईएग नवार्टिक अन्यविजीम महीना नो जेटलो खर्चों जेकली आटला पासे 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 होँ हूष राइट भीजा जे बेग्जम्पल ऑफ इंडिविजुविस्टिक थे का हुच चाईल्ड मेरेज राइट तो बड़ी अलग अगए है चाईल्ड एजुकेशन क्या आवे थे ने चाईल्ड मेरेज जारी आवे थे जीनल है तिपिकली आंचे शॉट टम प्लानिंग प्लानिंगा एक मीडिय। जी प्रावब JJP चरपाँच वरस पच्छिया। एक के स्लाइटली लॉंग टम टम प्लानिंगी तो मीडिय। तमारा केस मां चाइल्ड एजूकेशन दस वरस पची आवे चे तो आपड़े यह रिटार्यमेंट पर डिसकस करिये चे यह तमारे पर अपली केबल था यह से तो आतो बार ते थाई अग्रेसिव इन्वेस्टर नी के कई इतना एक स्ट्राटजी वापरी शक्ये छे पर बीजो एक वर छे जे कॉंजर्वेटिव पंचे जे पर इन्वेस्टमेंट अखरतू होई छे आप्रे भी चर्चा करेशू परे पहला मारे लेलेव पर शे एक ब्रेक तो ब्रेक पच्छी पाच्छा फरीशियों निया चर्चाने चालू राखेशियों अमरे साथी जोड़ा लारेशियों परेक पच्छी आपनों स्वागत छे ने आपड़े नाइन कैटेगरीज ये वी समझी रहा छे किर्टन पासे कि जहां आपड़े इंवेस्मेंट अर्करीशे नेक्स्ट नाइन तू तेन येर्स माते आपड़े पोर्टफोलियों ने नव गणों आपड़ी साथ बिल्डप करी शके ने आपड़े नेमा थी रिटर्स मरी शके अफकोस ब्रेक पर जयता पहले आपड़े अग्रेसिव नीचर ऑफ इन्वेस्टर नी वाद करी कि कही रि आपड़ेटिव माते बेवस्तु बहु डिफरेंट असे आपड़े आपड़े अनी ब्रेक नी पिल्ला जे डिसकस कही रुए ना करता एक तो सिलेक्शन ओफ फंड्स एक्विटी मां तमें कदाच मिड़काप स्मॉलकाप नही लाई सको राइट कदाच वधारे आसे बट इंपोर्टेंटली काया रेशियो मां पाइसा के किटला वेट मां तमारे पाइसा काई काटिगरी मां आखवाना चाही पंड बहु डिफरेंट छे अग्रेसिव इन्वेस्टर करता कानके कॉंजर्वेटिव इन्वेस्टर एकलू रिस्क नथी लाई सकतो तो हवे आपड़ मारे चाय्ड ग्यूकेशन प्लानिंग कर शेष्यों अथी पांच वरस प C, अन्य मारे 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 रिटार्यमेंट प्लानिंग करू चाहा थी दस वरस पrawस पच पन हूं कॉं स्वेटिव तो तो तामे कर तो इमर्जंशी तो सम्छ जहिए जितला पैसा जो है चे छह महीना के बार महीना ना पैसा यह था बद्दा पैसा लिक्विड फंड मा राखी देवाना चाहिए तो इमा को बहुड डिफरेंस ना अग्रेसिव करता तो तमारा बीजा बेग ओल मा बहुड डिफरेंस आउ से तो मानिलो है मारी बासे पांचाज से ने मारे चाइल्ड एजुकेशन करवो चाहिए पन कांचे हूं कॉंसर्वेटिव चू हूं बहुड रिस्क नथी लह सकतो तो हवे यह यह अलोकेशन बहुड चेंज था जासे तो तमारे यह हवे 40 तका पैसा एकुटी सेविंग्स फंड मा राखवा पड़ से तमारे अग्रेसिव इन्वेस्टर्स नी अपने जारे वाद करीशन है आपने एकुटी मा राखेला तो एक मोटो डिफरंस है अन्य जारे अपने लास्ट गोल नी वाद करीए चे यह रिटायमेंट रिलेटेड अपने एग्रेसिव मा किदेली हुड पूरा सो तका पैसा एकुटी मा राख सो और तमें वीशत टका पैसा एकुटी मा राख सो और एपन खाली लार्ज कैप कांके कॉंजर्वेटिव चे इना रेशियो जाने फंड सिलेक्शन बवाज अलग छे वरसीज तमें अग्रेसिव इन्वेस्टर मा सुखईर हो तो अपसेल्यूटली एकले इतना ना फंड्स गना बदा अलग हसे तो अगर तमें टिपिकली जी आपणे फरस्ट कैरू आपड़े इमर्जयंसी प्लाणिंग तो इमर्जयंसी प्लाणिंग मा तमें तमें पचास टका पैसादा हमारा HDFC लिक्विड मा राखी दोने पचास टका बंधन लिक्विड मा राख यह जो जागे चाइल्ड एजूकेशन नी आपड़े वाद करीली एमा तम्हें 20 टका पैसा कोटक एकुटी सेविंग्स अने 20 टका पैसा एक्विटी मा राखो लार्ज कैपी तम्हें PPFAS नी फ्लेक्सी कैप मा राखी दो तो तम्हें अमारू अलोकेशन तहीं कि चाइल्ड एडुकेशन ते रिलेटेड अवे रिटार्यमेंट प्लानिंग मा आपड़े कि देलू 3 स्टका पैसा मीडियम डियूरेशन मा रेवाजु यह आपे रिष्ट केपसी को ऑनानिक पुच्पा नाहिंन प्लानिंग यह ऊचेप सीज अवे लगर खाणिषट weas rap v10 कि यह अछू भी करो तम्हारा नहीं आपड़ेशन नात हम तो तौम्हें नाकिटा पम्हें आरेशन करता तौ तो तम्हारू रिस्क की व्या से ऐने कंस समय आपी सकसो तमारा इंवेस्मेंट मा एवा इंवेस्मेंट मा आपड़े थोड़ू एक्विटी पन आएड काईड़ू छे के इनू रिटर्न इंफ्लेशन ने बीट पन करी सके सपोर्फ खुश औरर इंवेस्टर अव तो मारे इसे मारे पास से इैटलो न थाइम न थी तो मारे शू करवानू अगर इम्ट से इस आटलो एक प्रॉफपाल चीनज कर ऊपर चीन बीटर सिन्च मरे कर ऊपर है करनके जो ने गोल नहीं नहीं शके तो मारे इसाव कर एक प्र нрав प्रावलेम पासे टाइन पंड नथी, मानने लोग तम्हें कॉंजर्वेटिव इन्वेस्टर ओपन तम्हें पासे दस वरस चे, तो एक्विटी भले उपर नीचे उपर नीचे थाई चे पन तमने दस बार टका तो कदा 10 वरस मली जा से, पन तम्हें कॉंजर्वेटिव पासे चे तम्हें पूरा पाईसा फिक्स्ट इंकम माजरा रेवा देवा जोई है, कानके तम्हें अगर बे वरस मां रिटर्न वदारे जन्रेट करवा माटे एक्विटी मान नाक सो, तो ना एक तो तम्हारा रिस प्रोफाइल ने इसूट करे चे, अन्हें अगर मार्केट वोलेटाइल रेशे, जिए लुप नेचर छे, तो तम्हें कदा अगर इस पाईसा इंवेस्टेड पन नहीं राखी सको खंगा, और पैनिक मा निकाली देसो, तो अगर रिटर्न समय थोड़ो वदारे राखो इंवेस्मेंट मा, और जितलो वदारे समय थोड़ो वदारे र इना पर थी बीजो एक सवाल, especially for the conservative investors अने जिमनीपास से ताइम ओच हो पड़े छे ने गोल्स माई जो इमने कॉंप्रमाइज न करू हो हो तो बीजा कोई एसिट क्लास के बीजा कोई एविन्यू साथ हे लेवरेज करी छाके छे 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 लोगो तमें गोल्ड पन आड करी सको कानके आजे तमें अगर जो सो गोल्ड मा छेला वीस वरस नू गोल्ड नू रिटर्न निफ्टी ती एकदम बराबर रतु जारे वच्मा मार्केट्स थोड़ा लो अता राइट अनने I'm sure आपने बदा या रिसर्च वाई चू छे तो हवे तमें अगर SGB, Sovereign Gold Bond मा पाईसा राखो चो तो इमा तमने वे तरन एड्वांटेज चे अफकोर्स तमें तमारा टोटल आलोकेशन ना कदा 10 के मैक्सिमूं 15 टका पाईसा गोल्ड मा राखो पने तरन चार एड्वांटेज चे तो सौथी पहलू तो ही के गोल्ड नू रिटर्न आपने जोयू चे के ओवर प थर्ड मचॉरिटी पर तमारू कैपिल गेंस टैक्स फरी चे अने फोर्थ वेरी इंपोर्टेंटली के आज तमने डाइवर्सिफिकेशन जो ही चे तमारा पोर्टफोलियो मा राइट एक्विटी फिक्स्ट इंकम अने गोल्ड तो इगोल्ड नू जे कंपोनेंट चाहना थ तमें एड करी सको जो एक प्रॉब्लम चे तमने लिक्विडिटी जोती जोती तो इतली इतली सिंप्ली नहीं मले पांड आई थिंक ऐसे डाइवर्सिफिकेशन नी वात करिये चे तो गोल्ड डेफिनेटली शूड प्ले ए रोल तका तमारा पोर्टफोलियो मा गर गोल्ड तो इतली डेफिनेटली रिस्क अन्ने तमारा रिटर्न ने एड ज कर से पन हाँ गोल्ड अने एकुटी मा जारे पने पड़े पैसा नाकिये चे तो आपड़ी पासे समय हो जो ही है कांके अबेव एसेट्स वालेटाइल चे तमाही बासे समय नहीं तो टाइम करीने एमा रि पर रिस्क अन्ने एडिलिटी चे समय नहीं हो ही तो तमाहरू टाइमिंग इतलू परफेक्ट हो जो ही है तो तम्हें रिटर्न कमाई शक्सो भी आज सेट्स नाकिक तो आपड़े समय ताइम नहीं आपड़े गानिवदी चाचा करी अवरजी कितलो एक ताइम फ्रेम राख काहिरू चे आमाहरू तमने त्रण चार वीक पे लाइक सेबी रिपोर्ट आवेली कोट करू चू के मार्केट मां खाली त्रण टका एवा म्यूचल फंड इन्वेस्टर्स चे जे पांच वरस्ती वदारे होल्ड करे चे इन्वेस्मेंट्स ना राइट जितला लोको इन्व करें चे राइट अने अमारू रीसर्च एम के चे कि तमारी पासे मिनीमम त्रण वरस्ती उपपर नू इन्वेस्मेंट्स चे जो तो तमें खाली लार्ज केप में इन्वेस्ट कर जो तमें पांच वरस्ती उपपर नू इन्वेस्मेंट्स चे तो तमें मिड केप में झाले लेक्विटी में पाईस नाके जो थाथ नागे अजिस फांच वर्स अमाई चे और उन्हां कई स्मॉल कैप कानके हमें जे साइकल स्टड़ी कही रही चे मार्केट कैप नी अने केविरी ते पैटर्न प्ले आउट था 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 मने स्मॉल कैप मा मिनिमम साथती आंट वरस इंवेस्टेड रहू पड़ से साइकल नो एडवांटेज लिवा माते हैं तो मारा इसा बहु इंपोर्टेंट छे के वीवर्स अपड़ा समझे के पांच वरस होई तो खाली लार जने मिढ करो स्मॉल मा नहीं जाता ओकी तो पांच व पर अत्यार ना आपड़ी पासे आटलोज समय छे कृतन घणो आभार तमारों अमारे साथे आजे जोड़ावा बद्दल आन्नाव वरस ना सालिब्रेशन माते अन्या होप के आपड़े वधारे आममा काम करता जो रहेशू ने आपड़ा दर्शकों ने अफकॉस एडवां झाल झाल